सभी मेरे प्यारे बच्चों को पवन कॉन्सेप्ट एकेडमी के यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम आप सभी के बीच भूगोल के सुपर फाइव प्रश्न लेकर आए हैं, जो अति महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम को लेकर, है ना। और ये आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना होती है ऐसे प्रश्न। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आज का सुपर फाइव प्रश्न में पहला प्रश्न है आपके बीच, मानव के प्रमुख क्रियाकलापों की व्याख्या करें, है ना। मानव के प्रमुख क्रियाकलापों की व्याख्या करें। तो इसका आंसर है मेरे प्यारे बच्चों, मानव के चार प्रमुख क्रियाकलाप हैं, है ना। मानव के कितने मुख्य क्रियाकलाप हैं? चार क्रियाकलाप हैं। पहला कौन है? प्राथमिक क्रियाकलाप, जिसके अंतर्गत में मनुष्य क्या कार्य करते हैं? कृषि का कार्य करते हैं, वानिकी का कार्य करते हैं, आखेट का कार्य करते हैं और मत्स्य पालन का काम करते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, मनुष्य द्वितीयक क्रियाकलाप में क्या करते हैं? तो द्वितीयक क्रियाकलाप में विनिर्माण उद्योग और शक्ति का स्रोतों का कार्य करते हैं, काम करते हैं। तीसरा तीसरा है मेरे प्यारे बच्चों तृतीयक क्रियाकलाप, थर्डरी सेक्टर। इस सेक्टर के अंतर्गत इस क्रियाकलाप में मनुष्य जो है वो परिवहन का कार्य करता है, संचार का कार्य करता है एवं अन्य सेवाएं देने का कार्य करता है। चतुर्थक क्रियाकलाप में क्या हो जाएगा? चतुर्थक क्रियाकलाप में मनुष्य बौद्धिकतापूर्ण जैसे शोध, अनुसंधान, खोज इत्यादि करने का कार्य करता है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अगला है आपका दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न कहता है, धान तथा गेहूं फसल में कौन रबी और कौन खरीफ से संबंधित है? तो इसका आंसर है मेरे प्यारे बच्चों, धान खरीफ फसल है और गेहूं जो है वो रबी फसल है, है ना। धान जो है मेरे प्यारे बच्चों वो खरीफ फसल है और गेहूं क्या है? रबी फसल है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपके बीच, संभावनावाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले किस विद्वान के द्वारा किया गया था? है ना मेरे प्यारे बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपके एग्जाम में आने की प्रबल संभावना रहती है। तो मेरे प्यारे बच्चों, संभावनावाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले किस विद्वान के द्वारा किया गया था? तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि संभावनावाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले लुसियन फैब्रे के द्वारा किया गया। किसके द्वारा किया गया था? लुसियन फैब्रे के द्वारा किया गया था। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, रैटजेल के अनुसार मानव भूगोल को परिभाषित करें। आखिरकार रैटजेल महोदय ने मानव भूगोल को कैसे परिभाषित किया, कैसे बताया, उसके बारे में जानेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ लिखा हुआ है आंसर, रैटजेल के अनुसार मानव भूगोल मानव समाजों तथा पृथ्वी तल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है। रैटजेल कहते हैं कि जो मानव भूगोल है ना, ये मानव समाजों तथा पृथ्वी पर जो भी संसाधन मौजूद हैं, इन संसाधनों का संश्लेषित अध्ययन है। क्या संश्लेषित अध्ययन है? मानव भूगोल।
मेरे प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये प्रश्न आने की पूरी संभावना होती है है ना? तो प्रश्न है मेरे प्यारे बच्चों, प्रवास प्रवाह से आप क्या समझते हैं, है ना? प्रवास प्रवाह से आप क्या समझते हैं? तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, इसका आंसर देखते हैं हम लोग। प्रवास प्रवाह से अभिप्राय है कि किसी जातीय समूह द्वारा एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाकर बसना ही प्रवास प्रवाह कहलाता है। मतलब है मेरे प्यारे बच्चों, जब लोग एक स्थान को छोड़कर अन्य स्थानों पर चले जाते हैं तो उसी को हम लोग बोलते हैं प्रवास प्रवाह। जैसे ये मेरा पुराना घर था, लेकिन अब हम यहाँ इसको छोड़कर दूसरे जगह पर चले जाएंगे, दूसरे क्षेत्र में चले जाएंगे, तो ये कहलाएगा आपका मेरे प्यारे बच्चों प्रवास प्रवाह कहलाएगा। क्या कहलाएगा? प्रवास प्रवाह। जैसे लोग एक स्थान से छोड़कर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं तो ऐसी स्थिति को हम लोग प्रवास प्रवाह कहते हैं। अब मेरे प्यारे बच्चों, प्रवास प्रवाह कैसे होता है, लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों जाते हैं? तो प्रवास प्रवाह मुख्यतः क्षेत्रीय सामाजिक आर्थिक व्यवस्था पर निर्भर करता है, जिस कारण लोग अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए दूसरे क्षेत्रों की ओर प्रवास करते हैं। जैसे मेरे प्यारे बच्चों, हमको हजारीबाग में ज़्यादा आय प्राप्त नहीं हो रहा है तो हम कहाँ चले जाएंगे? मुंबई चले जाएंगे। मुंबई इसलिए जाएंगे क्योंकि हमको यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिलेगा, इसलिए हम वहाँ चले जाएंगे। तो प्रवास प्रवाह का मुख्य कारण क्या हुआ? आर्थिक क्रियाकलाप, है ना? क्योंकि यहाँ हजारीबाग में पैसा कम मिल रहा है, लेकिन अगर हम मुंबई में चले जाएंगे मेरे प्यारे बच्चों, तो यहाँ हमें पैसा अधिक मिलेगा। तो हम कैसे प्रवास किए एक जगह से दूसरे स्थान पर? पैसा को लेकर, आर्थिक क्रियाकलाप को लेकर हम एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवास किए, है ना मेरे प्यारे बच्चों। तो प्रवास के बड़े कारण हैं, है ना। राजनीतिक कारण के कारण भी लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। जैसे मेरे प्यारे बच्चों, अफगानिस्तान एक देश है, इस अफगानिस्तान देश में तालिबान के लोगों का शासन है। अब यहाँ के जो तालिबानी आतंकवादी है ना, ये आतंकवादी लोग यहाँ के देशों को बड़े सताने का काम करते हैं, जिसके कारण लोग जो अफगानिस्तान के लोग हैं वो लोग अब दूसरे देशों में पलायन करना शुरू कर दिए हैं। तो ये एक राजनीतिक कारण है, क्योंकि वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था किसके हाथों में है? तालिबान आतंकियों के हाथों में है। और तालिबान आतंकी जो है वो अफगानिस्तान के लोगों को कूचने का काम करते हैं। अब यही कूचने से तबाह हो गए वहाँ के लोग, और वहाँ के लोग अब अफगानिस्तान को छोड़कर अच्छे स्थानों पर जाना पसंद कर रहे हैं। तो ये एक राजनीतिक कारण है जिसके कारण लोग प्रवास प्रवाह कर रहे हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये सुपर फाइव प्रश्न का ये अंतिम प्रश्न था। अगर आपको बेहतर लगे तो एक बार शेयर, सब्सक्राइब, लाइक जरूर कीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों। फिर मिलते हैं हम लोग अगले सुपर फाइव प्रश्नों के साथ।